तो रुको जा रहा तेज हो रहा है यार यह में कहा से आगया वा का सी रहा है अच्छा कोई बात ने तो हेलो गाइस के सो आप लोग इस यूड़े के अंदर में आप लोगों को सीखा के बनाऊगा एक इतना चोटा सा पावर बेंक और इसमें एक टार्ज भी होगी जो कि मैं स सब्सक्राइब को स्टार्ड करते हैं तो पावर बेंक प्लस टार्ज बनाने के लिए हमें चाहिए दो लीतियो माइन बेटरी जो कि आपके पुराणने टॉप बेटरी से मिल जाए और इसके बाद मेरा हाथ देख लो कितनी साफ है वैसे यह मैंने वीडियो के लिए साफ कि और मैं सफाई कभी उखरता है नहीं मजा नहीं आ रहा है मजा नहीं आ रहा है तो आपने तोहड़ा सबर कर लेना विडियो को देखते रहे ना खुद मजा आ जागा तो आपने सिर्फ दो वायर लेना उर उसके पिटरी के साथ जुर लेना है बैटरी का पॉ지 tes यो बहुत यह पर एक मसल्ला होता है जो के निवılar लेक्टिशन के लिए बूप बड़ा प्रैबल्लम होता है के बेटी की टर्मिन génér्र पर क्यूंकि आपके नजदी के लेक्ट्राणिक शाप पर मिल जाते हैं तो यहाँ पर मैं इसको लगाता हूं और इसे चिपकाना है बहुत असान तरीके से आपके पास ग्लू नहीं है तो आपने टेप लेना है और इसे तोड़ा कट करने है इसके दोने साइड की को इसे पकड़ कर कीज लेना है और आप इसको यहाँ पर लगाने रहे हैं जैसे के मैं करता हूँ तो आप मैंने इसको अच्छी तरीके से बान देया और आप एकने स्वीच लेना है जो के हम स्टार्ज के लिए यूज़ करते हैं स्वीच को तो फावरान स्वीच को लगाते हैं इसके बाद इसका कनेक्शन फॉर्ण करते हैं तो इसका पाजिटिव साइड है और दूसरा इसका नेगेटिव तो यह माडियूल का नेगेटिव साइड है मैं आपको दिखा देता हूँ यह देखूँ है माडियूल का नेगेटिव साइड है और दूसरा पाजिटिव तो हम नेगेटिव को नेगेटिव की साथ मिलाते हैं और पॉजिटिव को पॉजिटिव की साथ कि यहां पर आप लोग देख सकते हों कि मैंने इनका नेगेटिव पॉजिटिव मिला दिया है पावर बैंक के मोड्यूल के साथ और यहां पर मैंने इसका कवर हटा दिया यह हम इस स्वीच के साथ कनेक करते हैं तो मैं डायरेक्ली इसे कर देता हूं तो यहां पर आप लोग देख सकते हों कि इसका एक तरफ कनेक्शन माड्यूल में जाता है और दूसरा डायरेक्ली स्वीच की तरफ जाता है और इसके बाद आपने एक LED लेना है जो कि मैं आपको दिकाना बूल गया हूं बाई साब यह मैं वाइस और इंग कर रहा हूं अपने वीडियो पे इसके लिए मैं सोरी और इसके एक साइड पर आपने डायरेक्ली भी लगा देना है जो कि पुराने मोबाईल चार्जर से मि अब यह पूरा बनकर रेडिये में आपको दिखाता हूं कि और डायोड मैंने कहा पर लगा है यह देख सकते हो मैंने नेगेटिव के साथ बस सीधा डायरेक्ली इसके दर्मियान में डायोड लगा दिया आपने बसी इस तरह करना है और इसके बाद डायोड पर टेप लगा अब यह दो आए अब यह दो आए अब यह दो फाइनल गाइट पावर रुबैंक पूरी तरीके से बनकर रेडिये हैं अब इसे बाकी है टेस्टिंग तो मैं पहले से रिचार्ज करके देखता हूं कि क्या है वाकी वर्करते कि नहीं तो आप लेक देख सकते हो बहुत अच लेडी भी देख सकते हो अंदेरे में कितना अच्छे तरीके से रोशनी देती है और लास्ट में बाके है मोबाइल फून चार्ज करना तो आप लोग देख सकते हो कि मैंने या पर इसका पीन डाल दिया है और मोबाइल फून अच्छे तरीके से चार्ज कर रहा है तो फाइ सब्सक्राइब करके जाना है तेंक यू